नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Smartstocktraders मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों बड़ा मज़ा आने वाला है, वीडियो में बने रहिएगा। Which strategy is is best for ETF trading? ETF trading के लिए सबसे अच्छी स्ट्रेटजी कौन सी है, इस बात का इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं, ठीक है। उससे पहले जो लोग नए आए हैं मेरे चैनल पे ETF के बारे में बहुत सारी आपको जानकारी मिलेगी, स्ट्रेटजी मिलेगी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। और एक छोटा सा ETF trading course है, six two zero one five one four eight two zero WhatsApp number है, इस पे आप व्हाट्सअप करके इंक्वायरी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को। इस वीडियो का टारगेट है हंड्रेड लाइक्स का, अगर हंड्रेड लाइक्स मिल गए तो इस प्रकार की वीडियो मैं लाता रहूँगा। Which strategy is best for ETF trading, ठीक है, इसी का चर्चा करेंगे, लेकिन बड़े आराम से करेंगे, तो वीडियो में बने रहिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो दिन था 19 अक्टूबर 2021, ठीक है, 19 अक्टूबर 2021 का दिन था। तो जस्ट मिनट फ्रेंड्स, एक मिनट। दिन था 19 अक्टूबर 2021, मार्केट गिरा था, आपको याद होगा जो लोग रेगुलर मार्केट में हैं, ठीक है। तो मार्केट जब गिरा तो यूट्यूब पे एकदम भूचाल आ गया था उस टाइम पे, ठीक है। लोगों को लगा कि मजाक चल रहा है, लोगों को क्या लगा मजाक है, फिर मार्केट बढ़ जाएगा, ठीक है। Nifty गिरा था 19 अक्टूबर 2021 को और आज डेट है 27 अप्रैल 2023, ठीक है। एग्जैक्ट 1.6 ईयर्स हो गए, Nifty ने उस बेंचमार्क को नहीं तोड़ा कायदे से, ठीक है। तो दोस्तों मुझे हंसी इस बात पे आती है कि जब Nifty गिरा तो लोग यूट्यूब को सर्च कर रहे थे और यूट्यूब पे बहुत सारे ज्ञानी लोग आए, ठीक है, विद्वान लोग आए और सबका अपना अपना राय था। सब बोले कि Nifty जो है वो शेर है, बहुत लोगों ने बोला, उनके लाखों में सब्सक्राइबर है, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहूँगा। वो बोले कि Nifty है टाइगर, शेर, और शेर जब झपाटा मारता है ना तो वो दो कदम पीछे जाता है, और अभी जो है Nifty दो कदम पीछे गया है झपाटा मारने के लिए, और ये झपाटा मारेगा इक्कीस हज़ार के लिए, ठीक है, इक्कीस हज़ार पे Nifty जाने वाला है।
एक चैनल, दो चैनल, तीन चैनल, आठ आठ लाख, दस दस लाख सब्सक्राइबर है, बहुत लोगों ने बोला ऐसा, ठीक है। सबने नहीं बोला, बहुत लोगों ने बोला, ठीक है, गौर कीजिएगा, सब, सबकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ। लेकिन आज डेढ़ साल हो गया, बेचारा Nifty आगे नहीं बढ़ा अपना, ठीक है, और लोग परेशान हैं। जिन लोगों ने यहाँ पे पैसा लगाया होगा उनकी हालत क्या होगी, उन्हीं से आप पूछ सकते हैं। तो शिक्षा क्या मिलती है अपने को? शिक्षा मिलती है कि कोई प्रिडिक्शन नहीं कर सकता कि मार्केट कहाँ जाएगा, कैसे जाएगा, कब जाएगा, ठीक है। कितना भी आप टेक्निकल एनालिसिस कर लीजिए, प्रिडिक्शन कर पाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि इवेंट ऐसे ऐसे होते हैं जो आपके और मेरे छोटे मोटे लोगों से बहुत बाहर की बातें हैं। आ इवन बड़े लोग भी कंट्रोल नहीं कर पाते हैं अगर वर्ल्ड लेवल पे कोई इवेंट हो जाए तो, और देश भी कंट्रोल नहीं कर पाता है। जैसे रशिया यूक्रेन का वार अचानक से आ गया, ठीक है, Nifty डेढ़ साल से पड़ा हुआ है वहीं का वहीं। और इसकी रिक्वायरमेंट है क्या Nifty को प्रिडिक्ट करने की? अगर रेगुलर मार्केट बना से पैसा कमाना है तो नॉट रिक्वायर्ड, ठीक है, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो सवाल ये आता है कि how to earn consistent money from stock market, ठीक है, stockmarket से लगातार पैसे हम लोग कैसे कमाएं। अब सवाल ये आता है, घर का खर्चा चलाना है, नौकरी है नहीं, कुछ पैसे पास में है, थोड़ा सा ज्ञान है कि लैपटॉप चला सकते हैं, आ, मोबाइल चला सकते हैं, थोड़ा सा stockmarket को सीख लिए हैं, तो कैसे हम लोग stockmarket से घर का खर्चा निकालें और रेगुलर इनकम कैसे करें? सवाल ये निकल के आता है। जब Nifty को कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता है तो क्या करें? तो इसका उत्तर एक ही है। उत्तर है कि आप मेरे चैनल पे हैं, उत्तर ये है इसका कि ETF है। ETF से ही आप रेगुलर इनकम महीने में कमा सकते हैं और कोई दूसरा चारा नहीं है। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर नहीं है, डिविडेंड नहीं मिल रहा है, तो only ETF is the solution and best solution. Solution नहीं है, बेस्ट सॉल्यूशन है for generating regular income from stock market, ठीक है। अब फिर एक सवाल आता है इसके ऊपर में कि हाउ, ठीक है, कैसे ETF को आपने बेस्ट बोला तो कैसे ETF से हम लोग पैसा कमाएं? इसका उत्तर भी एक ही है, स्ट्रेटजी से, ठीक है। कैसे पैसा कमाएंगे? स्ट्रेटजी, स्ट्रेटजी लगा करके। एक बार में पैसा डाल करके कभी किसी का भला नहीं हुआ है, एक दो तुक्का लग सकता है, लेकिन अगर रेगुलर पैसा कमाना है तो तुक्कों से बाहर निकलना पड़ेगा, एक प्लान बनाना पड़ेगा, ठीक है। रेगुलर इनकम के लिए एक प्लान बनाना पड़ेगा। तुक्के नहीं, तुक्के हमेशा काम नहीं करते हैं, इतना याद रखिएगा।
अब फिर एक सवाल आता है जो लोग रेगुलर चैनल पे हैं, विच स्ट्रेटजी इज बेस्ट, ठीक है, कौन सी स्ट्रेटजी सबसे अच्छी है, ठीक है। तो इसका उत्तर मैं दूंगा आपको, it depends, ठीक है, ये निर्भर करता है सामने वाले पे कि आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, ठीक है, आप क्या चाहते हैं मार्केट से, आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। अगर, अगर आपकी रिक्वायरमेंट है कि मुझे कंसिस्टेंट पैसा कमाना है हर महीने, रेगुलर इनकम करना है, कुछ अमाउंट करना है मुझे, अमाउंट ज़्यादा हो बहुत ज़्यादा हो ज़रूरी नहीं है, लेकिन घर का खर्चा चलाने के लिए मुझे एक रेगुलर इनकम करना है, तो इसके लिए दो स्ट्रेटजी मैंने बताई हुई है आपको, ठीक है। स्ट्रेटजी है Regular Income Strategy, ठीक है, Regular Income Monthly Strategy, आप वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, थंबनेल पे दिया हुआ है Regular Income Monthly Strategy, thumbnail पे जाके सर्च कर लीजिए। दूसरा ETF स्विंग ट्रेड, जो हम लोग दो दो परसेंट की गिरावट पे खरीदते रहते हैं, या 30 दिन तक Regular Income Monthly Strategy में हम लोग 40 दिनों में पैसों को बा-, तोड़ देते हैं और एक्सेल सीट की मदद से खरीदारी करते हैं, और जब 3% प्रॉफिट आता है तो उसको हम लोग सेल आउट कर देते हैं। Regular Income Strategy जो है एक से ज़्यादा ETF में भी लगा सकते हैं, दो से ज़्यादा ETF में लगाओगे तो 40 दिन की जगह 30 दिन का इस्तेमाल करना है, क्योंकि किसी न किसी में आपको मौका मिलेगा बाहर निकलने का, आप बाहर निकल जाओगे, ठीक है। और ETF स्विंग ट्रेड में रेगुलर जो हम लोग करते हैं दो दो परसेंट या डेढ़ डेढ़ परसेंट की स्विंग पे, बहुत अच्छा कैपिटल है तो डेढ़ डेढ़ परसेंट की स्विंग पे आप कर लीजिए, 15 स्टेप कर लीजिए, ठीक है। अब फिर एक सवाल आप पूछते हैं कि सर हाईएस्ट जो है, ठीक है, हाईएस्ट अर्निंग कौन सी स्ट्रेटजी में होता है, सबसे ज़्यादा कमाई जो है वो कौन से स्ट्रेटजी में है, तो उसका भी आंसर है। उसका आंसर ये है कि सबसे ज़्यादा कमाई जो है वो आरएसआई वाली स्ट्रेटजी में है, ठीक है। तो आप पूछोगे आरएसआई, ठीक है, आरएसआई, how RSI, कैसे, ठीक है। तो इसके ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, एक बार आप जा कर के विजिट कीजिए चैनल पे। इसका मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ कि जब भी आरएसआई आपकी 40 या उससे बिलो जाए, अप्रोक्सीमेटली 35 पे आ जाए, तो आप जो भी आपका पैसा है 20% इन्वेस्ट कर दीजिए एक बार में। 2 लाख रुपया है तो 40,000 डाल दीजिए, बाकी बच गया आपका 1,60,000 रुपया। उसको 30 इक्वल पार्ट्स में तोड़ना है और एक्सेल सीट की मदद से उसको फिर हमको परचेजिंग करनी है। जब तक परचेजिंग करनी है, जब तक कि या तो टारगेट 10% का मिल जाए, ठीक है, या फिर टारगेट 10% मिल जाए और या तो फिर 60% आर एस आई पहुंच जाए। दो ऑप्शन है। यहाँ पे 10% आपकी कमाई हो जाएगी एक ही बार में, ठीक है, तो ज़्यादा कमाई हुई। यहाँ आप 3% के लिए मर रहे हैं, 2% के लिए मर रहे हैं ETF swing trade में। यहाँ पूरे कैपिटल पे, जबकि 20% तो एक बार में लग गया, ठीक है, 20 या 25 भी डाल सकते हैं, 25% भी, और 10% आपका यहाँ पे टारगेट रहेगा टोटल उसका। 60 दिन के लिए आपको करना है, या तो 60% आर एस आई चले जाए या कैपिटल पे 10% आपको रिटर्निंग मिल जाए। तो इस तरीके से आर एस आई आपको सबसे ज़्यादा प्रॉफिट बना करके देने वाला ETF ट्रेडिंग का स्ट्रेटजी हो सकता है, ठीक है, मेरे विचार से। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। टारगेट है 100 लाइक्स का, अगर 100 लाइक्स आए तो इसी तरीके की डिस्कशन मैं आप लोगों के साथ में करता रहूँगा, जिससे आपकी नॉलेज बढ़ती रहेगी। और इस तरीके के नॉलेजफुल वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना नहीं भूलिएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगले किसी नॉलेजफुल वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care friends.